Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज हम बात करने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ फायर के बारे में, यानी कि आग के वर्गीकरण के बारे में। तो आप सबने जैसे कि देखा होगा, फायर जो है यानी कि आग जो है वो दिखती सेम टाइप की है, पर ऐसा नहीं है। इसका क्लासिफिकेशन किया गया है, जैसे कि आपको सिमिलर दिखती होगी, हम सभी को दिखती है एक्चुअली। जैसे कि उसमें क्या दिखता है, हीट दिखता है, स्मोक और लाइट, ये तीन चीज़ें दिखती है फायर में। पर आज हम इसके बारे में जानेंगे कि क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग ये किस टाइप की रहती है, कितने टाइप्स रहते हैं इसके, ठीक है, कितने टाइप में इसे क्लासीफाई किया गया है। तो आज मैं आपको दो स्टैंडर्ड बताने वाली हूँ, एक इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, एक एन एफ पी ए के अकॉर्डिंग, यानी कि अमेरिकन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, ठीक है। ये दो स्टैंडर्ड रहते हैं जिनको आजकल फॉलो किया जाता है, तो इन दोनों को मैं आपको बताने वाली हूँ। तो पहले हम बात करने वाले हैं इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, ठीक है। इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग फायर का जो क्लासिफिकेशन किया गया है, वर्गीकरण किया गया है, वो चार टाइप में किया गया है। फर्स्ट है हमारे A class fire, second B class fire, third D class C class fire और फोर्थ डी क्लास फायर। इन चार टाइप में फायर का क्लासिफिकेशन किया गया है, ठीक है। तो ए क्लास फायर के बारे में बात करेंगे। ए क्लास फायर वो है यानी कि जो ठोस पदार्थ से लगने वाली आग रहती है, यानी कि सॉलिड टाइप फायर, ठीक है। सॉलिड टाइप फायर जो है ठोस पदार्थों से लगने वाली आग, जैसे कि कपड़ा, पेपर, लकड़ी, बिल्डिंग्स और जितने भी सॉलिड मटेरियल्स रहते हैं उनमें लगने वाली आग को बोला गया है सॉलिड टाइप फायर, ठीक है। तो आपको यहाँ से क्लियर हो गया सॉलिड टाइप फायर यानी कौन सी फायर, ए क्लास फायर, ठीक है। बी क्लास फायर जो है वो है लिक्विड टाइप फायर, यानी कि तरल पदार्थ में लगने वाली आग। जो भी फ्लूइड मटेरियल्स रहते हैं यानी कि पेट्रोल, डीजल, कैरोसिन, इन सब में लगने वाली आग को बोलते हैं लिक्विड टाइप फायर, तरल पदार्थ वाली फायर, ठीक है। तो आपको ये क्लियर हो गया ए क्लास फायर यानी कि solid type fire, B class fire यानी कि लिक्विड टाइप फायर, ठीक है। अब हम बात करेंगे सी क्लास फायर की, यानी कि गैसी गैसेस फायर, गैस फायर, गैसों में लगने वाली आग को बोला जाता है, ये गैस टाइप फायर होती है, ठीक है। गैस टाइप फायर जो है, जैसे कि आपने देखा होगा अपने घर में जो एलपीजी गैस रहती है, ठीक है, एलपीजी गैस जो रहती है उसमें भी लगने वाली फायर जो है उसे गैस टाइप फायर में रखा गया है। और भी गैसेस होती हैं जो बहुत जल्दी आग पकड़ लेती है, जैसे कि मीथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, इन सब में लगने वाली आग जो है वो होती है गैस टाइप फायर। तो जो गैस टाइप फायर है उसे रखा गया है सी क्लास में, ठीक है, सी क्लास फायर में। अब बात करते हैं डी क्लास फायर की, तो डी क्लास फायर जो है वो उसे बोलते हैं मेटल टाइप फायर, यानी कि धातुओं में लगने वाली आग, ठीक है। तो धातुओं में लगने वाली आग कौन सी होती है, जैसे कि मैग्नीशियम, ठीक है, आयरन, एल्यूमिनियम, सिल्वर, ठीक है, इन सब में लगने वाली आगों को बोला जाता है मेटल टाइप फायर। ठीक है, तो आपका क्लियर हो गया यहाँ से इंडियन स्टैंडर्ड। इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग कौन कौन सी फायर होती है, A B C D, four types में क्लासीफाई किया गया है। ए जो है सॉलिड टाइप फायर, यानी कि सॉलिड मटेरियल से लगने वाली आग, ठोस पदार्थ से लगने वाली आग। बी जो है लिक्विड टाइप फायर, यानी कि तरल पदार्थ में लगने वाली आग। सी जो है गैस टाइप फायर, यानी कि गैसेस में लगने वाली आग। और डी जो है वो है मेटल टाइप फायर, यानी कि धातुओं में लगने वाली आग। ये चारों टाइप किस में आते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड में। ओके, तो अब मैं आपको बताऊंगी अमेरिकन स्टैंडर्ड, जिसको एन एफ पी ए भी बोला जाता है। एन एफ पी ए का मतलब है नेशनल फायर प्रोटेक्शन एसोसिएशन, ठीक है, जिसको कि अमेरिकन स्टैंडर्ड भी बोला जाता है। ठीक है, इसमें क्या, क्यों मैं ये आपको बता रही हूँ, क्योंकि आजकल इंडस्ट्रीज़ में यही फॉलो किया जा रहा है। ठीक है, तो बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन रहता है, इन दोनों को मिक्स कर देते हैं, तो ऐसा नहीं है। इंडियन के अकॉर्डिंग फोर है और अमेरिकन के स्टैंड, अमेरिकन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग फाइव है। ठीक है, तो इसमें क्या किया गया है, सेम वही है, A class fire. A class fire जो है सॉलिड टाइप फायर ही है, यानी कि ठोस पदार्थों में लगने वाली आग। ठीक है, बी क्लास फायर में अब इन्होंने क्या किया है, flammable लिक्विड एंड गैसेस, इन दोनों को ही एक साथ रख दिया है। ठीक है, तो इसमें क्या किया उन्होंने, लिक्विड और गैस को एक साथ रख दिया और कोई भी डिफरेंस नहीं है। ए हो गया इनका सॉलिड यानी कि ठोस पदार्थ में लगने वाली आग, और बी हो गया लिक्विड यानी कि तरल पदार्थ और गैसेस में लगने वाली आग। ठीक है, तो इन दोनों को बताया है। अब सी में क्या हुआ है, इलेक्ट्रिकल फायर आ गई है, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ में क्या है, इलेक्ट्रिकल फायर से भी एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, इस वजह से ये वाले स्टैंडर्ड्स यूज़ किए जाते हैं, ये वाला स्टैंडर्ड ही यूज़ किया जा रहा है आजकल, क्योंकि इलेक्ट्रिकल फायर को भी इंडिकेट करना ज़रूरी है। तो इलेक्ट्रिकल फायर जो है सी, सी को रखा गया है इलेक्ट्रिकल फायर में। ठीक है, इलेक्ट्रिकल फायर क्या होती है अभी, जो शॉर्ट सर्किट से आग लगती है उसे बोलते हैं इलेक्ट्रिकल फायर। और कभी-कभी क्या होता है, जो इंडस्ट्रीज रहती है उसका जो पैनल रहता है पूरा, जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होती है, वो भी क्या होता है, हीट हो जाता है। किसी किसी का तो इनसाइड में रहता है ये पैनल, बट किसी किसी का आउटसाइड पे रहता है। तो क्या होता है, सन से जो हीटिंग आती है, सन से जो हीट आती है उसकी वजह से हीट हो जाता है वो, और उसकी इंटरनली हीटिंग इतनी होती है गर्मियों में, इसकी वजह से उस पैनल में अगर आग लग जाती है तो पूरा इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट हो जाता है। तो उसमें लगने वाली फायर को इलेक्ट्रिकल फायर बोला गया है, यानी कि जो भी बिजली की आग रहती है उसे इलेक्ट्रिकल फायर बोला गया है। तो यहाँ से आपका क्लियर हुआ ये तीन चीज़, A B C. A solid type fire, B liquid और गैस टाइप फायर, और सी इलेक्ट्रिकल फायर। अब डी वही है सेम मेटल फायर, यानी कि धातुओं में लगने वाली आग। जो पांचवा है जो पांचवा है वो है के टाइप फायर, यानी कि kitchen type fire. Kitchen type fire जो रहती है वो रहती है अपने किचन किचन के जो मटेरियल रहते हैं, यानी कि मेनली अपना कुकिंग ऑयल। क्या मेनली अपना कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल में जो आग लग सकती है, क्यों लग जाती है वो, जैसे कि जो अपना मस्टर्ड ऑयल रहता है, रिफाइंड रहता है, घी रहता है, इन सब में लगने वाली फायर को बोला गया है किचन टाइप फायर। क्या होता है, इनका एक टाइम पे टेम्परेचर इतना हाई हो जाता है कि वो नॉर्मली फायर जो है वो कैच कर लेते हैं। ठीक है, तो ये यहाँ से आपको क्लियर हो गया कि इंडियन स्टैंडर्ड और अमेरिकन स्टैंडर्ड में क्या डिफरेंस है। अमेरिकन में यही है कि इसमें पांच टाइप की फायर रहती है, बी में इनने दोनों फायर को इंक्लूड कर दिया, लिक्विड और गैसेस को, यानी कि फ्लेमेबल लिक्विड और गैसेस कर दिया है, और इनने एक अलग टाइप रखा है सी और के, दो अलग टाइप रखे हैं। सी में क्या है इलेक्ट्रिकल फायर और के में क्या है किचन टाइप फायर, यही डिफरेंस होता है सिर्फ। ठीक है, तो आज हमारा क्लियर हो गया इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग चार टाइप की फायर होती है और अमेरिकन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग पांच टाइप की फायर होती है। ओके, नेक्स्ट टाइम मैं नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि extinguisher कितने टाइप के होते हैं और उनको किस फायर पे यूज़ किया जाता है। Okay, so thank you.